नमस्कार, जय हिंद, सलाम और सभी की स्वागत है इस वीडियो में। और सभी सुनने वालों को एक और सूचना लेकर आए हैं आपके समक्ष। PhD Application Form है, 22 और 23 का है। Application Form को भरने की डेट खत्म हो गई है कुछ बच्चों के लिए, और कुछ बच्चों के लिए अभी भी मौका है पीएचडी के फॉर्म को भरने का। ये कौन से बच्चे हैं जिनको अभी मौका दिया गया है फॉर्म भरने का, उसकी बात करेंगे। किस विषय में कितनी सीट है, इसकी लेटेस्ट और नई लिस्ट आ गई है वेबसाइट पर जो अभी तक नहीं आई थी। इस विश्वविद्यालय के विश्वविद्यालय का नाम है लखनऊ विश्वविद्यालय, एक स्टेट यूनिवर्सिटी है और यूजीसी के द्वारा इसको ए ग्रेड भी दिया गया है। वीडियो को देखते वक्त आपको लगे चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करना है, या सूचना अच्छी खासी आपको लग रही है, पसंद आ रही है, सूचना का लाभ यदि आपको होता है तो सूचना को शेयर भी कर दीजिएगा अपनी बुद्धि समझ विवेक के अनुसार। तो सूचना लखनऊ विश्वविद्यालय का ये चौथा वीडियो लगभग आप देख रहे हैं। PartTime PhD और Full Time PhD दोनों ही माध्यम से Application Form आए हैं। और PartTime PhD को लेकर क्या रूल्स एंड रेगुलेशन होते हैं, वैसे तो कई बार आपको बताया समझाया जा चुका है, लेकिन फिर भी हो सकता है कुछ विद्यार्थियों को मालूम ना हो PartTime PhD के विषय में कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लगाने हैं, क्या कुछ अलग होती है, प्रवेश की तरीका, इंटरव्यू का माध्यम, सिनॉप्सिस वगैरह। इसको लेकर अलग से एक छोटा सा वीडियो मैं आपके लिए बना दूंगा। वीडियो छोटा होगा, सूचनाएं गंभीर होंगी, उस वीडियो को देखिएगा और एक से दो दिन में वो वीडियो आपको मिल जाएगा। लेकिन Application Form आप भर दीजिएगा। और अब बात कर लेते हैं सीटों की, और फिर आपको बताएंगे कि किसको फॉर्म भरने का मौका अभी भी है और किसके लिए डेट क्लोज हो गई है। और ये सारे लिंक जो जरूरी लिंक होते हैं, महत्वपूर्ण लिंक होते हैं, जहां से आप इंफॉर्मेशन को डिटेल में पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं। और जो मैं आपके समक्ष बातें रख रहा हूं कितनी सही है, कितनी प्रमाणिक है, कितनी फेक है, उन सब की पुष्टि जरूर करिएगा और पुष्टि करने के उपरांत ही जानकारियों पर विश्वास, बिलीव करिएगा। तो सूचना पीएचडी के लिए हम पहले बात करते हैं Full Time PhD की। Full Time PhD लखनऊ विश्वविद्यालय 22 और 23 के सेशन में किस विषय में कितनी सीटें हैं, ध्यान से सुनिएगा। और इसी के साथ साथ PartTime सीटें किस विषय में कितनी है भी आपको बता दूंगा, ठीक है। लगभग ग्या-, बारह सौ अस्सी सीटें निकली हैं, एक हजार दो सौ अस्सी सीटें निकली हैं, एक प्लस कर दिए इक्यासी, यानी कि one two eight one total सीटें हैं PartTime Full Time PhD की मिलाकर, ठीक है। लेकिन यूनिवर्सिटी ने एक बात और कह दी है कि सीटों को बढ़ाया और घटाया कभी भी जा सकता है और इसका अंतिम निर्णय विश्वविद्यालय के पास में सुरक्षित है। तो अगर आपको लगता है किसी विषय में 50 सीटें आई हैं लेकिन 55 बच्चों को Admission दे दिया गया है, या किसी विषय में 50 सीटें आई हैं विभाग में और 45 बच्चों को Admission दे दिया, तो, तो ये दोनों ही फैसले विश्वविद्यालय का विभाग लेने की अपने आप को स्वतंत्रता प्रदान करता है, ठीक है। सही गलत निर्णय जो भी होगा ये भविष्य की विवेचना का विषय है और आप भी इस पर अपनी राय दे सकते हैं। अब बात कर लेते हैं विषय की, सीटों की। पहले बताऊंगा Full Time और उसी के साथ में PartTime भी, ठीक है। अंग्रेजी तीस छत्तीस सीटें हैं Full Time, PartTime में 8 सीटें हैं। फ्रेंच में 2 सीट Full Time, एक टाइम एक सीट है PartTime. संस्कृत में 35 सीट्स हैं, PartTime में कोई सीट नहीं है। पंच संस्कृत में 3 सीट है।
राजनीति विज्ञान में उनतालीस सीटें हैं Full time. पाश्चात्य इतिहास में सैंतीस सीटें हैं। गृह विज्ञान में ग्यारह सीट है। पर्शियन में चौदह सीट है Full time और एक सीट है PartTime. शारीरिक शिक्षा यानी कि फिजिकल एजुकेशन में 45 सीट्स हैं Full time की। लोक प्रशासन यानी कि पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन मेरे फेवरेट विषयों में से एक, सिक्स सीट है Full time और दो सीटें हैं PartTime में। रक्षा अध्ययन मिलिट्री इसको साइंस बोलते हैं, रक्षा स्टडीज बोलते हैं, दो सीट है। भूगोल में आठ सीट है। मनोविज्ञान यानी कि साइकोलॉजी, मनोविज्ञान यानी कि साइकोलॉजी बेहद अच्छा और महत्वपूर्ण विषय, लेकिन सीटें बेहद कम है, दस हैं इसके अंतर्गत, ठीक है। अगला विषय है इसमें M I H. M I H का फुल फॉर्म आप लोग मुझे comment करके बताइएगा अगर आपको मालूम है तो। आठ सीटें हैं। समाजशास्त्र में उनसठ यानी कि फिफ्टी नाइन, उर्दू में फाइव और फिर है ए आई एच. पहला था एम आई एच और दूसरा है ए आई एच, इसमें थर्टी वन सीट्स हैं। हिंदी यानी कि हिंदी साहित्य, इसमें आई हैं तीन सीटें PartTime में और Full time में एक सौ तीन सीटें आई हैं। हिंदी साहित्य में तीन सीटें PartTime में और Full time कोर्स पीएचडी में एक सौ तीन सीटें आई हैं। समाज कार्य में एक एक सीट है PartTime Full time में। भाषा विज्ञान में दो सीटें हैं। दर्शन शास्त्र में पंद्रह सीट है। इकोनॉमिक्स यानी कि अर्थशास्त्र में सत्ताईस यानी कि सत्ताईस सीटें आई हैं। अभी तो आधे विषय शेष हैं, यानी कि पिक्चर अभी बाकी है। अर्थशास्त्र के बाद कौन सा विषय है? सांख्यिकी यानी कि स्टैटिस्टिक्स। स्टैटिस्टिक्स में तेरह सीटें Full time और आठ सीटें PartTime में आई हैं। जीव विज्ञान में नौ, भूगर्भ में एक, रसायन विज्ञान में अट्ठानवे सीटें Full time और तीन सीटें PartTime. फिजिक्स यानी कि भौतिक विज्ञान में एक सौ पच्चीस सीटें Full time की आई हैं और बारह सीटें PartTime के लिए आई हैं। गणित में सात सीटें हैं। जंतु विज्ञान में एक सौ उनतालीस यानी कि जूलॉजी इसको बोलते हैं, जंतु विज्ञान में एक सौ उनतालीस, वन थर्टी नाइन, वनस्पति विज्ञान में ट्वेंटी यानी कि टू जीरो बीस, विधि यानी कि लॉ में थर्टी सिक्स, छत्तीस सीटें हैं। शिक्षा शास्त्र यानी कि एजुकेशन वन फोर्टी फाइव। पहले आपको मैंने बताया था फिजिकल एजुकेशन, शारीरिक शिक्षा, उसके अंदर पैंतालीस सीटें हैं, फिजिकल एजुकेशन में पैंतालीस सीटें हैं, लेकिन यदि आपका इंटरेस्ट शिक्षा यानी कि एजुकेशन वाले विषय में है तो इसमें वन फोर्टी फाइव, एक सौ पैंतालीस सीटें आई हैं Full time में, PartTime में कोई सीट नहीं है। वाणिज्य में सिक्सटी फाइव सीट है। व्यवहारिक अर्थशास्त्र में यानी कि अप्लाइड इकोनॉमिक्स में चौबीस सीटें हैं। व्यवहार प्रशासन में यानी कि अप्लाइड एडमिनिस्ट्रेशन में पंद्रह सीटें हैं। मानव शास्त्र में छह, ललित कला एवं चित्रकला में पांच, लाइब्रेरी इंफॉर्मेशन साइंस में पांच, अरबिक यानी कि अरब कल्चर में उन्नीस सीटें हैं, ठीक है। और अरब कल्चर में यानी कि अरबिक में दो सीटें PartTime भी आई हैं और ललित कला एवं चित्रकला वाले में एक सीट PartTime की आई है। व्यापार प्रशासन में जिसमें पंद्रह सीटें Full time की, इस विषय में दो सीटें PartTime में आई हैं। व्यवहारिक अर्थशास्त्र में एक सीट PartTime की आई है। वाणिज्य में एक सीट PartTime की आई है। जंतु विज्ञान में तीन सीटें PartTime की आई हैं। भौतिक विज्ञान में बारह सीटें PartTime की आई हैं। रसायन विज्ञान में तीन सीटें PartTime कोर्स के लिए आई हैं। सांख्यिकी में आठ सीटें आई हैं PartTime, तेरह सीटें आई हैं Full time. ये मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं सीटों की संख्या खासकर PartTime के बच्चों के लिए। समाज कार्य में एक सीट Full time है, एक सीट PartTime है। हिंदी में एक सौ तीन Full time और तीन PartTime.
ए I H में एक सीट, ए, ए सॉरी उर्दू में एक सीट PartTime की है, पांच सीटें Full time की हैं। लोक प्रशासन में दो सीट PartTime के लिए और छह सीट Full time के लिए। पर्शियन में एक सीट PartTime की है और चौदह सीट Full time की है। फ्रेंच में एक सीट PartTime की है और दो सीटें Full time की है। अंग्रेजी में आठ सीटें PartTime के बच्चों के लिए है और छत्तीस सीटें Full time के लिए है। टोटल सीटें लखनऊ विश्वविद्यालय में बाईस और तेईस के थी और दस फरवरी लास्ट डेट है फॉर्म को भरने के लिए, केवल उन बच्चों के लिए जो PartTime माध्यम से पीएचडी के लिए आवेदन करना चाहते हैं। जो लोग Full time के लिए पीएचडी के लिए आवेदन करना चाहते हैं उनकी डेट खत्म हो गई है, पच्चीस जनवरी उनकी लास्ट डेट रखी गई थी। और जिनका Full time पीएचडी होने होगा, एडमिशन के लिए भरा है जिन्होंने, उनका एग्जाम यानी कि प्रवेश परीक्षा अब फरवरी के लास्ट में होने की संभावनाएं लगती हैं, लेकिन होगा नहीं। मैं इसलिए आपसे कह रहा हूं ये संभावना है क्योंकि सेकेंड सॉरी थर्ड वीक और फोर्थ वीक में यूजीसी नेट की परीक्षाएं भी होने वाली हैं, तो अगर डेट क्लैश कर गई तो हो सकता है ना हो, तो मार्च के फर्स्ट वीक में हो सकता है एडमिट कार्ड आ जाए, सेकंड वीक में परीक्षाएं हों, या फिर हो सकती हैं तो सत्रह फरवरी से पहले भी परीक्षाएं हो सकती है, क्योंकि सत्रह फरवरी दो हज़ार तेईस से यूजीसी नेट की परीक्षाएं आरंभ होने वाली हैं, या तो उससे पहले परीक्षाएं हो जाएंगी। और यदि सत्रह परीक्षाओं से प्रवेश परीक्षा सत्रह फरवरी से पहले प्रवेश परीक्षा नहीं होती है लखनऊ विश्वविद्यालय के पीएचडी के एडमिशन के लिए, तो फिर मार्च के सेकंड या थर्ड वीक में ही परीक्षाएं आपकी होंगी। यानी कि अगर सत्रह फरवरी से एग्जाम चालू होते तो आपके पास दो हफ्ते का समय है, और यदि लगभग सत्रह मार्च से चालू होते तो आपके पास लगभग चार हफ्ते यानी कि एक महीने का समय है। बहुत बहुत सभी को शुभकामनाएं। Application Form जिन्होंने भरा है उनको भी शुभकामनाएं, जिनको भरना है PartTime के लिए उनको भी शुभकामनाएं। PartTime पीएचडी को लेकर वीडियो बनाए हैं, मैं मैं भी जानता हूं आप देख नहीं पाएंगे या आपको मिलेगा नहीं, तो नया वीडियो नए सेशन में रूल्स रेगुलेशन क्या है और कौन कौन से डॉक्यूमेंट विशेष आपको लगाने होते हैं, क्योंकि कुछ सवाल आया था कि कहीं से कोई डॉक्यूमेंट बनवा के लाना है, एफिडेविट लगाना है, एनओसी लगानी है, करेक्टर सर्टिफिकेट लगाना है, कौन कौन से ऐसे महत्वपूर्ण डॉक्यूमेंट है, उसके लिए अगले वीडियो का वेट करिएगा और comment करके बताइएगा कि आप पीएचडी किस विषय से अप्लाई करें हैं या करना चाहते हैं, और आपके पास भी यदि कोई यूनिक सा सवाल है तो अगले सेशन में उसको भी हम लेकर वीडियो में बातचीत करेंगे। आपने अपना समय दिया उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। यदि आप वीडियो को देखते देखते यहां तक आ गए हैं तो आपको सलाम है, और अपनी राय जरूर दीजिएगा अपने सवालों को, अपने मित्रों के सवालों को, और वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को शेयर जरूर करिएगा ताकि सूचना सही समय पर सही व्यक्ति पर पहुंचे, ताकि लोगों का समय बर्बाद होने से बच सके। नमस्कार, जय हिंद सभी।